गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम हमारा जो वीकली एग्जाम हुआ था देखो उसका क्वेश्चन आंसर डिस्कशन कर लेते हैं। नंबर वन क्या था देखो, monitor is an dash device. तो मॉनिटर एक कौन सा डिवाइस है? आउटपुट डिवाइस है। Two number, full form of CPU. CPU का फुल फॉर्म क्या होता है? Central processing unit. Three number देखो, printer is an dash device. तो प्रिंटर एक कौन सा डिवाइस है? आउटपुट डिवाइस है। Four number, printed paper is called dash. हमारे जो प्रिंटर से जो पेपर निकलता है प्रिंट करने के बाद, उसी पेपर को क्या कहा जाता है? Hard copy. Five number, computer has dash main parts. Computer के कितने मेन पार्ट्स होते हैं? Four, mouse, keyboard, CPU and monitor. Six number देखो, dash is called brain of computer. Computer का ब्रेन किसे कहा जाता है? CPU. A computer can dash large amount of information. Computer अपने अंदर हमारा जो इन्फॉर्मेशन होता है उसको क्या करके रख सकता है? स्टोर करके रख सकता है, ठीक है। Eight number, computer displays dash after processing the data. Computer क्या करता है, हमारा जो डाटा हम इनपुट करते हैं उसको प्रोसेसिंग करने के बाद उसको कैसे डिस्प्ले करता है? आउटपुट के थ्रू डिस्प्ले करता है। Nine number, the output displayed on the monitor screen is called. हमारे जो मॉनिटर के स्क्रीन में जो भी आउटपुट हमको दिखाई देता है उसको क्या बोलते हैं? Soft copy. Ten number, dash controls the processing of computer. Computer का प्रोसेसिंग कौन कंट्रोल करता है? सीपीयू, ठीक है। इलेवन नंबर देखो, A L U. A L U का फुल फॉर्म क्या है? Arithmetic logical unit. Spelling अच्छे से आपको लिखना है याद करके पूरा। सी यू का फुल फॉर्म क्या है? कंट्रोल यूनिट। और एम यू का फुल फॉर्म है क्या? Memory unit. नेक्स्ट देखो twelve number, computer is an dash machine. Computer एक कौन सा मशीन है? अमेजिंग मशीन है। Thirteen number, dash performs both addition and subtraction. हमारे जो सीपीयू में होते हैं उनमें से कौन सा है जो A L U, M U और सी यू में से जो कि एडिशन सब्ट्रैक्शन बोथ कर सकता है? तो इसका आंसर क्या होगा देखो, ए एल यू, ठीक है।